नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Electronicedu में। तो दोस्तों आज मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आपके जो बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे, जो मैंने पिछला वीडियो डाला था my experience in JOAIT typing, तो उस पर बहुत सारे लोगों के ये डाउट्स हैं कि यार एरर कैलकुलेशन कैसे करता है HPSSC और कैसे लाइन स्किप होगा तो क्या होगा, ठीक है, अगर हमसे एक स्ट्रोक की मिस्टेक हो रही है तो क्या वो एक वर्ड की काउंट होगी, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन थे उसको, क्योंकि मेरे को अभी क्लियरेंस नहीं थी, तो क्योंकि मैं थोड़ा सा रिसर्च भी कर रहा था इसके बारे में कि क्योंकि यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोस भी मैंने देखे, ठीक है, बट वहाँ से भी इंफॉर्मेशन मेरे को मिला और मैंने कुछ वेबसाइट भी सर्च किया, ठीक है। तो अभी मैं आपको डायरेक्टली वेबसाइट पे दिखाऊंगा। जब आप वेबसाइट पे जाएंगे इसकी HPSSC की, तो आप सिंपली आप नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करिए, ठीक है, और आप जैसे ही जाएंगे आप डाउनलोड्स में चले जाइए, ठीक है। तो और डाउनलोड्स के बाद आपको सिंपली आपको यहाँ पे जाना है, ठीक है। आप जैसे ही डाउनलोड सेक्शन में आएंगे दोस्तों, आपको इस, इस टैब पे क्लिक करना है, ठीक है, इस बटन पे क्लिक करना है सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, आपको यहाँ पे, ठीक है, सिंपल फर्स्ट जो पीडीएफ दिखेगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस, इस पीडीएफ को दिखाया है, बट मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आप इसका पहले जो नाम लिखा है उन्होंने वो पढ़िए, information regarding conduct of skill typing and shorthand test conducted by HP staff selection commission along with their evaluation scheme, ठीक है। तो इससे ये पता लगता है कि देखो पहले क्या था, मैंने अपने मतलब जो कोई फ्रेंड्स वगैरह थे उनसे भी डिस्कस किया था, तो उन्होंने पहले भी टाइपिंग टेस्ट दिए हुए थे, तो उनके पास एक्चुअल में क्या था कि टाइपिंग पेपर नहीं मिल पाया किसी रीज़न की वजह से, क्योंकि बहुत साल पुराने पहले हुए थे ये पेपर। तो उन्होंने मेरे को ये गाइड किया है कि पहले जो होता था वो हमारा टाइपिंग टेस्ट जो था उसमें कोई रूल अलग था, ठीक है। एक मिस्टेक अगर ज़्यादा हो जाती थी, फाइव परसेंट से ज़्यादा हो जाती थी, तो हमारे ए मतलब टोटल पाँच स्ट्रोक माइनस होते थे, मतलब एक ही वर्ड में आपका माइनस होगा एक गलती का। बट सत्रह जून दो हज़ार इक्कीस को HP staff selection commission ने, ठीक है, अपना जो है नया जो गाइडलाइंस थी वो निकाल दी, ठीक है। तो वो गाइडलाइन अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो इसको आप सिंपली क्लिक जैसे करेंगे तो डाउनलोड करके इसको देख लेते हैं एक बार।
तो ये दोस्तों ये पूरी गाइडलाइन थी जो कि HPSSC ने मतलब डाली थी। तो इसको एक बार डाउनलोड होने देते हैं फिर आपको। तो दोस्तों ये पीडीएफ मैंने अलग से उसमें खोल ली है, ठीक है, सेम पीडीएफ है ये। तो अभी इसमें जो मेंशन किया था उन्होंने, ठीक है, जो स्टाफ सिलेक्शन है, मतलब कोई भी शॉर्ट हैंड टाइपिंग होता है या कोई आपका स्किल टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक है, उसमें आप सिंपली कर सकते हैं इसको कि जब आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें कैसे आपको मतलब क्या क्या रूल्स लगेंगे, ठीक है। तो उस टाइम पे इन्होंने ये जो था वो सिंपली डिनोट किया था, ठीक है। जैसे आप sample copy of typing skill test, ठीक है, जिसमें थर्टी वर्ड की आपको स्पीड चाहिए थी, ठीक है, चाहिए होती है या, ठीक है। तो हमारा जो टेस्ट था वो टाइपिंग स्किल टेस्ट था, ठीक है, जिसमें कि हमारे को थर्टी वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए थी, ठीक है। तो अभी इसको आगे देखते हैं हम, इसमें बहुत सारा कुछ लिखा है जो हमारे मतलब का है। देखो जो शॉर्ट हैंड स्पीड होती है, क्योंकि हमारा शॉर्ट हैंड टेस्ट नहीं था, ठीक है, इसमें एट्टी वर्ड पर मिनट दिखाई हुई थी, ठीक है, और सेवेंटी वर्ड उसके लिए, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं आगे। यहाँ तक आपको थोड़ा समझ में आया होगा, क्योंकि हमारा जो टाइप, एक बार फिर से समझा देता हूँ, हमारा टाइपिंग स्किल टेस्ट था, ठीक है, तो उसमें थर्टी वर्ड पर मिनट की स्पीड रहती है और जो हिंदी वालों के लिए पच्चीस अलाउटेड थी, ठीक है। तो अभी आगे बढ़ते हैं, किसी का कोई फिर भी डाउट होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लें। तो इस पीडीएफ को हम पूरा ये देखिए, फिर उन्होंने एक सैम्पल पेपर भी दिखाए थे कि कैसे आपको पेपर आता है, ठीक है, एक फॉर्मेट टाइप बनाया था इन्होंने, ठीक है, ये इस टाइप का पेपर आएगा आपको, ठीक है। और ये पच्चीस वर्ड का हिंदी के लिए उन्होंने बताया हुआ था, ठीक है, ये आपका स्टेनोग्राफर के लिए था शायद, हाँ ये शॉर्ट हैंड के लिए था, आप देखो शॉर्ट हैंड के लिए लिखा हुआ था, तो ऊपर लिखा भी है जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर। तो दो टाइप्स के आपकी पोस्टर्स रहती हैं इसमें, आपको पता होगा कि एक तो जी JOAIT पहले क्लर्क जो होता था, ठीक है, और एक स्टेनोग्राफर होता था। तो स्टेनोग्राफर में आपका इस टाइप का पेपर वो बता रहे हैं आपको, क्योंकि उसमें जो वर्ड्स की स्पीड थी वो एट्टी वर्ड पर मिनट मांगी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हिंदी में सेवेंटी वर्ड लिखा हुआ है, तो ये एक सैम्पल है, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई इसमें, क्योंकि इसकी अंडरस्टैंडिंग जब तक नहीं होगी, इसके बाद आपका जो एडमिट कार्ड आता था उसके थोड़े से इंस्ट्रक्शन वगैरह बताई हुई है इन्होंने, ठीक है। ये देखो, ये फिर उसका एडमिट कार्ड का फॉर्मेट इस टाइप में आएगा, ठीक है, ठीक है। और ये सेम एडमिट कार्ड के बारे में बताया हुआ है। अब देखिए ये मेन मेन जो हमारा मोटिव था आपको इस चीज़ को समझाने का था, ठीक है। तो अभी देखिए कि आपका short evaluation scheme for typing and shorthand test, ठीक है। तो इवेल्यूशन आपका कैसे चलेगा, ठीक है। पहले तो हमारी क्या थी, टाइपिंग टेस्ट था, ठीक है। तो टाइपिंग टेस्ट था तो इसमें हम इसको मैं फ़िलहाल हाईलाइट ही कर देता हूँ ताकि आपको देखो, हमारा टाइपिंग टेस्ट था, ठीक है, और हमें क्वालिफाइंग स्पीड मांगी गई थी हमारी थर्टी पर वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको ले चलता हूँ कि आपके एरर किस हिसाब से काउंट होता है, ठीक है। तो एरर के लिए मैं आपको ज़रा वर्ड पे ले जाता हूँ ताकि आपको वहाँ पे लग जाए पता, ठीक है। वर्ड से आपको डायरेक्टली क्लियर हो जाएगा, फिर इस पीडीएफ पे दोबारा आएंगे। तो आप एग्जांपल लीजिए कि आपको एक वर्ड बोला था वहाँ, he is a good boy, ठीक है, ठीक है, और ठीक है, आपको ये लिखना था पेपर में, ये लिखने के लिए आया था, ठीक है। और यहाँ पे आप, और आप लिख देते हैं इसको ही ए बॉय, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी कितनी मिस्टेक होंगी, ठीक है। एक तो आपने इज को छोड़ दिया, ठीक है, इज आपने लिखा ही नहीं, ठीक है, और आपने क्या किया, गुड का गोड बना दिया, तो आपकी दो मिस्टेक काउंट होंगी, ठीक है, टू मिस्टेक्स, ठीक है, इसमें आपकी टू मिस्टेक्स हुई, ठीक है। और अगर आप कोमा भी नहीं लगाते हो, ठीक है, तो तीन मिस्टेक हो जाएंगी, फुल स्टॉप नहीं लगाते हो, सॉरी, ठीक है, अगर आप फुल स्टॉप भी नहीं लगाते हो तो आपकी थ्री मिस्टेक्स होगी, ठीक है। तो मिस्टेक आपकी हमेशा वर्ड के हिसाब से काउंट होंगी, ठीक है। अगर आप, आपने लिख दिया, अगर आप कई बच्चों का क्वेश्चन था कि हमने इज लिखा है, इसमें दो स्ट्रोक आ रहे हैं और मेरे से ऐसे ही लिखा गया, ठीक है, तो मेरा तो एक स्ट्रोक की गलती हुई, पर ऐसा नहीं है क्योंकि ग्रामर नाम की भी कोई चीज़ है इंग्लिश में, ठीक है। अब क्योंकि ऐसे लिख दिया आपने और इज़ नहीं लगाया, ठीक है, तो ये कोई एस का कोई बना ही नहीं आपका, ठीक है। तो इसलिए आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ मैं, ठीक है। बहुत ही मतलब कन्फ्यूजन था बंदों का, इस स्मॉल एक वर्ड लिख रहे हो आप, ठीक है। अब स्मॉल आपने वर्ड लिखा, वहाँ पे लिखने के लिए आया था और आपने क्या लिख दिया, ये लिख दिया, ठीक है। तो इसका कोई मीनिंग नहीं बन रहा है, ठीक है, इसका कोई मीनिंग नहीं बन रहा है। कई बंदे बोले थे कि मैंने यार ए की जगह एल डाल दिया है, ठीक है, तो मेरा तो एक स्ट्रोक गलत हुआ, बट भाई साहब आपका जो वर्ड है पूरा उसका कोई मीनिंग नहीं बनना, ग्रामेटिकली वो रॉन्ग है, ठीक है। जो उन्होंने मांगा था आपसे, आपने वो लिखा नहीं है। ऐसा नहीं है यहाँ पे कि यार ये इंग्लिश की टाइपिंग कर रहे हो आप, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप फ्री हैंड कुछ भी लिख रहे हो, ठीक है। वहाँ पे कुछ ग्रामेटिकली, और कल को आपसे वो कुछ काम करवाएंगे, ठीक है, तो वो क्या है, वो आपसे इंग्लिश लिखवाएंगे तो उसमें रैंडम वर्ड नहीं होंगे, ये भी सोच लो। उसमें क्या है, कुछ ए, मतलब जो लिखोगे वो ग्रामेटिकली सही होना चाहिए, ग्रामेटिकली वो सही होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए मेरा बहुत का डाउट था कि यार एक मेरा स्ट्रोक गलत है तो मैं एक ही स्ट्रोक की गलती मानना, नहीं, ऐसा नहीं होता है, आपके वो वन वर्ड के बराबर काउंट होता है, ठीक है, ठीक। और कई बंदे अभी इसमें ये भी बोलेंगे यार इज़ लिख रहे हैं, ठीक है, तो वो तो दो ही स्ट्रोक हैं, तो उसमें वन वर्ड की आपकी गलती क्यों मान रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक बार फिर से इसको भी क्लियर कर देता हूँ आपका। तो आपका क्या होता है, वन वर्ड जो होता है वो वो आपको ये पता होगा I think, वो फाइव स्ट्रोक्स के इक्वल होता है, ठीक है, वो फाइव स्ट्रोक्स के इक्वल होता है, ठीक है। तो कईयों को क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि यार इज़ लिख रहा हूँ तो मैंने तो दो स्ट्रोक लिखे हैं, ठीक है, तो इज़ मैंने दो स्ट्रोक लिखे हैं, ठीक है, इज़ में, तो अगर इज़ मेरा गलत हो जाता है तो मेरे दो स्ट्रोक की गलती होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। अगर आपकी आपका कोई बड़ा वर्ड गलत हो जाता है, ट्रांजिशन, ठीक है, ट्रांजिशन आपका गलत हो जाता है, तब भी तो आयोग आपके पांच स्ट्रोक माइनस करेगा, ठीक है। वो वर्ड के हिसाब से चलेंगे, आप आपके यहाँ पे पांच स्ट्रोक माइनस होंगे, ठीक है। अभी तक का जो मैंने डाटा देखा है और जहाँ मैं मैंने स्टडी किया है, मेरे को यही क्लियरेंस मिला है कि आपका अगर यहाँ से कोई वर्ड आपका गलत होता है, ठीक है, या कोई आपका चाहे वो कितना भी बड़ा वर्ड है, उसमें से अगर आपका एक भी टेक्स्ट मतलब जो आप करेक्टर लिख रहे हैं गलत होगा तो आपके वो वन वर्ड की ही एरर कैलकुलेशन होगा, ठीक है। अगर आपका यहाँ पे आपको थोड़ा सा लग रहा है कि यार मेरे दो स्ट्रोक एक गलती थी या एक स्ट्रोक गलती थी और मेरे पांच स्ट्रोक क्यों माइनस किए, तो आप यहाँ पे भी देखिए ना, आपके मतलब सिंपली उतना ही आपके दस पंद्रह स्ट्रोक अगर गलत हो रहे थे आप तो आयोग फिर से मतलब पांच स्ट्रोक आपके माइनस करेगा, तो दोनों तरफ सेम ही है, ठीक है। तो तो इसलिए आपको I think समझ में आया होगा कि मेरा मोटिव क्या था आपको समझाने का, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सबका। तो आपके नंबर ऑफ जितने स्ट्रोक्स आपके, अब चलते हैं सीधा आप कि गलती की कैलकुलेशन कैसे करेंगे, ठीक है। गलती की कैलकुलेशन कैसे करेंगे वो एक बार आपको ले चलता हूँ उधर पे। तो इस पे किसी का कोई डाउट I think अभी रहना नहीं चाहिए। अगर सिंपली एक बार फिर से बता देता हूँ कि आपका कोई वर्ड है जैसे इज़ है, ठीक है, इज़ का अगर आपने आई भी छोड़ दिया तो वो वन वर्ड की गलती आपकी काउंट होगी। अगर आपने कोई फुल स्टॉप नहीं लगाया है तो भी वो भी वन वर्ड की गलती आपकी कैलकुलेट होगी, ठीक है। और वन वर्ड के आपके पांच स्ट्रोक माइनस, मतलब माइनस नहीं होंगे, वो गलती काउंट होगी। क्योंकि ये मैं आगे बताता हूँ, माइनस वाला जो पेनल्टी पड़ती है आपको उसका मैं आगे बताता हूँ। तो कि सब कईयों के बहुत सारे डाउट थे जो कि एक मेरा तो एक स्ट्रोक गलत है, ठीक है, तो एक स्ट्रोक आपका गलत है तो वर्ड मीनिंग तो चेंज हो गया ना पूरा, ठीक है। आपको वर्ड लिखने के लिए बोला था स्मॉल, आपने S M L L L कर दिया तो उसका तो कोई मीनिंग नहीं बना, तो आपका पूरा वर्ड ही गलत हो गया, ठीक है। तो इसलिए तो अभी मैं चलता हूँ आपका पीडीएफ पे, ठीक है, ये देखिए। तो अभी आप देखिए कि आपका यहाँ से एक बार मैं इसको, ठीक है, आप, आपको टाइम अलॉटेड था दस मिनट, ठीक है, तो आपको दस मिनट में थर्टी वर्ड्स टाइप करने थे पर मिनट के हिसाब से। तो अब आप थर्टी, थर्टी मतलब ये स्टॉक कितने होते हैं आपके पंद्रह सौ के करीब, ठीक है, टोटल पंद्रह सौ स्टॉक आपके होते हैं, ठीक है। अगर आप पंद्रह सौ को आप सिंपली पचास से अगर डिवाइड करोगे, ठीक है, तो आपका अप्रोक्सीमेट आ जाएगा, ठीक है, तीस वर्ड पर मिनट की स्पीड आ जाती है। ये सबको I think clear होगा, ठीक है, ये सबको क्लियर होगा, ठीक है, ये वाला पॉइंट, ठीक है। अब, अब आपके एक आपके वर्ड में पाँच स्ट्रोक होते हैं, ठीक है, और पंद्रह सौ आपके अगर स्ट्रोक हो गए दस मिनट में तो आपको आपकी स्पीड जो है वो यहाँ पे यहाँ तक आ जाएगी, ठीक है। पचास इसलिए लिखा कि टाइम मल्टीप्लाई है नंबर ऑफ स्ट्रोक, ठीक है, ये भी किसी का डाउट हो सकता है। तो दस मिनट थे और आपके पाँच स्ट्रोक होते हैं एक वर्ड में, तो दस मल्टीप्लाई बाय पाँच कर दिया हमने और ये आपकी इतनी स्पीड आ जाएगी। तो आपको इतनी वो करनी है वहाँ पे अचीव स्पीड, ठीक है। ये वाला दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया। तीसरा, कैसे आपके एरर, एरर जो आपके पाँच परसेंट एरर एडमिसिबल हैं, ठीक है, पाँच पर परसेंट एरर, तो आप पंद्रह सौ का पाँच परसेंट निकालेंगे तो आपका फिफ्टीन एरर आएगा। अब फिफ्टीन एरर आपको यहाँ पे क्या है, एडमिसिबल है, मतलब माफ़ हो जाएंगे आपको, ठीक है। अब एरर की बात करूँ तो आपको मैंने अभी जैसे बताया, अगर आपने इज़ की जगह स्मॉल की जगह यहाँ पे ए नहीं लिखा है तो वो आपका एक एरर हो गया। आपने कहीं पे फुल स्टॉप नहीं लगाया है तो आपके दो एरर हो गया, ठीक है। अगर आपने कहीं कोमा नहीं लगाया तो आपके वो तीसरा एरर हो गया, ठीक है। तो ऐसे ही आपके एस तो ऐसे ही आपके वो अगर पंद्रह तक हो जाते हैं, ठीक है, वो अगर पंद्रह तक हो जाते हैं तो आपकी पाँच परसेंट मिस्टेक हो गई है। और पंद्रह सौ स्ट्रोक आपने लिखे हैं, ठीक है, तो अगर आपका पंद्रह सौ से एक भी ज़्यादा हो जाता है, मतलब सिक्सटीन मिस्टेक हो जाती हैं, तो क्या होगा, ठीक है। तो इन्होंने अगली लाइन में लिखा है error over the over and above admissible error are penalised दस स्ट्रोक, मतलब टेन स्ट्रोक और टू वर्ड पर एरर, मतलब एक एरर आपने ज़्यादा कर दिया, एक एरर आपने ज़्यादा कर दिया। अब एक को मल्टीप्लाई कर लो आप दो, मतलब एक एरर था तो आप दो वर्ड अपने कम कर लो ओवरऑल उससे, ठीक है। तो आपने दो वर्ड कम की करने हैं, ठीक है। तो दो वर्ड या दस स्ट्रोक, क्योंकि एक वर्ड आपका पाँच स्ट्रोक के बराबर होता है, तो दो वर्ड आपके कितने के बराबर हो गए, दस स्ट्रोक, ठीक है। तो आप आपकी स्पीड इस इस केस में आपकी कितनी स्पीड हो जाएगी, सिंपली आपको दस स्ट्रोक माइनस कर देंगे तो चौदह सौ नब्बे स्ट्रोक आपके बन जाएंगे, ठीक है। और चौदह सौ नब्बे तो अप्रोक्सीमेट आपकी स्पीड कम हो जाएगी, ठीक है, मतलब थर्टी वर्ड से कम हो जाएगी अभी, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट आपको I think clear हुआ होगा, ठीक है। अब इसकी भी आप निकाल सकते हैं, जैसे ये फार्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। इस फार्मूले को आप कैसे लिख सकते हो, अपने ग्रोस वर्ड आपने कितने लिखे थे, ठीक है, ग्रोस वर्ड कितने हुए थे आपके, three hundred word. Three hundred word कैसे, मतलब बताता हूँ मैं आपके, थ्री थर्टी वर्ड पर मिनट की स्पीड थी आपकी और आपने दस मिनट के लिए लिखा था, ठीक है। तो आपके टोटल वर्ड आपके हो जाएंगे थ्री हंड्रेड, ठीक है। थ्री हंड्रेड वर्ड आपने लिखे, ठीक है, और थ्री हंड्रेड में से अब आप माइनस कर दो, ठीक है, कितनी एरर की पेनलाइज हुआ आपको, दो एरर की, ठीक है, तो दो को माइनस कर देंगे, ठीक है, और डिवाइड बाय कितने टाइम के लिए, दस मिनट के लिए। बहुत सिंपल है ये, ठीक है। तो ये आपकी स्पीड अप्रोक्सीमेट बन जाएगी दो सौ अट्ठानवे बाय दस करेंगे तो टू नाइन पॉइंट एट के करीब बनेगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे डिसक्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है, ये जो आपकी स्पीड आ रही है, ठीक है। तो ये I think पूरा क्लियर हुआ होगा। एरर के ऊपर भी मैंने बता दिया आपको, और सिंपली यहाँ पे भी आपको क्लियर कर दिया कि आपके पाँच परसेंट एरर टोटल वर्ड आपने टाइप किए हैं उतने। अगर आप अठारह सौ वर्ड टाइप करेंगे, सॉरी स्ट्रोक टाइप करेंगे, ठीक है, तो आपके अठारह सौ मल्टीप्लाई बाय आप पाँच कर दीजिए, उतनी गलतियाँ पाँच परसेंट कर दीजिए, उतनी गलतियाँ आपकी माफ़ होंगी, ठीक है। तो मेरे केस में मैंने अठारह सौ स्ट्रोक लिखे थे तो मेरी यहाँ जो गलतियाँ थी वो अठारह गलतियाँ माफ़ थी, ठीक है। तो उतनी गलतियाँ आप मतलब अलॉटेड होती हैं आपको, ठीक है। तो I think यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। तो इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया नीचे देखा, इफ़ टोटल वर्ड टाइप तीन सौ सोलह आप टाइप करते हो, अगर गलतियाँ आप तेईस कर रहे हो, ये बहुत बंदों ने बताया होता था, ठीक है। तो अगर आप मिस्टेक पाँच परसेंट अलाउड हैं तो आपकी सिक्सटीन तक आपकी मिस्टेक अलाउटेड थी और सात मिस्टेक आपकी बच गई, ठीक है, सात मिस्टेक आप बच रही हैं तो सात को दो से गुणा कर देंगे, चौदह आपके वर्ड माइनस हो जाएंगे। फिर ये वाला फार्मूला आप यूज़ कर लीजिए, टोटल वर्ड कितने थे तीन सौ सोलह और माइनस कितने किए चौदह, ठीक है, और डिवाइड बाय दस, ठीक है, तो आपकी स्पीड थर्टी के करीब यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ तक मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया अभी। अगर फिर भी किसी का डाउट होगा तो वो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकता है, ठीक है। मैं दूसरे एग्जाम्पल पे नहीं जाऊँगा, ठीक है, दूसरे एग्जाम्पल में उन्होंने बताया है, ठीक है। यहाँ तक सभी यूट्यूबर ने बहुत बताया है कि यार ये है हमारे लिए, ठीक है, बट ये ठीक है, तो बट ये जो दूसरा है ना, दूसरा केस, ये स्टेनोग्राफर के लिए ये पूरा, ठीक है, शॉर्ट हैंड टाइपिंग जो होती है, ठीक है, तो ये हमारे लिए अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, ये हमारे लिए अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, तो इसको मैं बताऊंगा नहीं, ठीक है। इसमें अस्सी वर्ड पर मिनट की स्पीड के हिसाब से बताया हुआ है, ठीक है, तो इसको छोड़ देते हैं। तो ये नीचे तक था, पूरा बताया हुआ था इन्होंने कैसे कैसे। तो देखिए ये सेक्रेटरी कम कंट्रोलर जो थे उन्होंने मतलब HP staff selection commission Hamirpur के द्वारा ये दिया गया था, ठीक है, तो उन्हीं का डॉक्यूमेंट है ये। तो अभी भी मतलब देखो कई बंदों का डाउट अगर रहेगा, क्योंकि इससे आसान तरीके से कोई समझा भी नहीं पाएगा आपको, क्योंकि मैंने इस डॉक्यूमेंट को इसलिए रेफरेंस लिया क्योंकि आपका जो मैंने एसएससी जो सीजीएल में टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक है, वहाँ पे भी देखा, ठीक है, तो वहाँ पे भी जो एरर काउंट होते हैं वो सेम जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है, उसी तरीके से होते हैं, ठीक है। और एसएससी सीजीएल HPSSC से ऊपर है, ठीक है, वो सेंटर का आ जाता है। तो आप सिंपल सी बात रखिए कि सेंटर में जो हो रहा है तो हिमाचल में भी वैसे ही होगा, ठीक है, उससे कम ही होगा, ठीक है। जैसे पाँच परसेंट मिस्टेक्स होती हैं, ठीक है, वो एडमिसिबल होती हैं, तो वहाँ पे भी पाँच परसेंट होती है, बट अगर पाँच परसेंट से ऊपर एक मिस्टेक्स हो जाए, ठीक है, और अगर पाँच परसेंट से ऊपर मिस्टेक हो जाती हैं तो वहाँ पे कुछ और रूल चलता है, ठीक है, वो रूल मैं यहाँ पे नहीं बताऊँगा क्योंकि लोग वहाँ पे कंफ्यूजन आ जाएंगे कि यार इसमें तो नहीं होगा, ठीक है। तो सिंपली ये हो गया। अब चलते हैं लाइन स्किप वाले ऑप्शन पे कि मेरी लाइन स्किप हो गई है, मेरे दो तीन वर्ड स्किप हो गए हैं, ठीक है, तो उससे क्या मेरे को बाहर तो नहीं निकाल देंगे, ठीक है। तो अभी आजकल एक वीडियो भी मैंने देखा था यूट्यूब पे, कोई पुराना पेपर बता रहा था, ये देखो लाइन स्किप वाला और ऑप्शन जो है, ठीक है, इसमें ना मैं कुछ बोल सकता हूँ, ठीक है, अभी तक, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट में लाइन स्किप के बारे में कुछ नहीं बताया हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए आप ये आयोग पे डिपेंड करता है, ठीक है, और आयोग पे इसलिए डिपेंड करता है क्योंकि अगर आप सिंपल सा एग्जांपल लो कि किस बंदे ने सत्रह सौ अठारह सौ स्ट्रोक लिखे थे और उसके एक लाइन स्किप हो गई थी, और उसकी एक लाइन स्किप होने से उसकी मतलब जो स्पीड थी वो अप्रोक्सीमेट थर्टी या थर्टी टू वर्ड ऐसे बन रही थी या ऐसा कुछ था, तो उसके चांसेस बन सकते हैं, वो भी किस केस में, जब आयोग के पास इतने कैंडिडेट बचेंगे ही नहीं, ठीक है, मतलब one ratio three, one ratio के थ्री थ्री के हिसाब से बंदे सेलेक्ट करेंगे आयोग। तो अगर इस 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 रेशो में अगर बंदे बचेंगे नहीं, अगर इतने बंदों का टाइपिंग टेस्ट क्लियर नहीं होगा तो उनका चांस फिर बन सकता है, ठीक है, ये डिपेंड करता है, ठीक है। बट अगर जिसकी अभी एक लाइन मिस हुई है वो उस एक लाइन को जितने स्ट्रोक आपने मतलब नहीं लिखे हैं, ठीक है, वो उतनी एरर काउंट करे, वर्ड की एरर डिवाइड बाय पाँच कर दे उनको, ठीक है। क्योंकि आप अगर मन में सोच के चलोगे कि यार, क्योंकि यूट्यूब पे किसी का मैंने वीडियो देखा था, वो बोल रहा था कि लाइन स्किप आपका होता है तो आपका एक वर्ड की एरर काउंट होती है, ठीक है, ठीक है, वो बहुत साल पहले के और पुराने गाइडलाइन के हिसाब से पेपर था, बट इस बार हम ये नहीं बोल सकते कि आयोग वैसे ही करेगा, ठीक है। मैं किसी को मतलब वो नहीं देना चाहता जिसको बोलते हैं कि होप नहीं देना चाहता, ठीक है, ऐसा ना हो कि मैं यार बोल दूं कि यार वैसा होगा, ठीक है, और बाद में क्या होगा कि उसकी बच्चे की सिलेक्शन ना हो तो उसका दिल टूट जाएगा। तो अभी के लिए मैं इसको, अगर मेरे को कोई भी एविडेंस मिलता है, पक्का एविडेंस मिलता है और लेटेस्ट नोट कोई गाइडलाइन मिलती है, तो उसी के बाद मैं ये चीज़ बोलूँगा। तो I think सभी के ये डाउट क्लियर होंगे कि टाइपिंग एरर क्या होता है, ठीक है, एरर कैसे कैलकुलेट होता है, स्ट्रोक क्या होता है, ठीक है। तो अगर किसी का फिर भी डाउट है, ठीक है, तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकता है हमसे, ठीक है। और टाइपिंग करते टाइम अपने माइंड को फ्री रखिए, ठीक है। और देखो यूट्यूब पे वीडियो आप जितना ज़्यादा देखोगे आपका दिमाग उतना ज़्यादा घूमेगा, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप दिन में सिर्फ एक दो वीडियोस देखो, ठीक है, क्योंकि आपको प्रैक्टिस, टाइपिंग की प्रैक्टिस से आप आगे बढ़ोगे, ठीक है। अगर देखो एरर के बारे में सोच के आपको इतना वो नहीं होगा, ठीक है, आप सीधा प्रैक्टिस करिए डे बाय डे प्रैक्टिस करते रहिए आप, मतलब थर्टी वर्ड आपकी बड़े, मैं लिख के देता हूँ कि कई मेरे सामने ऐसे बंदे भी हैं जो लगातार दिन की दो दो घंटे प्रैक्टिस करके अपनी thirty word word per minute वहाँ पे मार के आए हैं, ठीक है, स्ट्रोक, और वो क्वालिफाई हो गए हैं। तो अगर वो कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। तो यहाँ तक कि ही मेरा आज का वीडियो था। किसी का कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।